नमस्कार दोस्तों, UKSSSC में उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल की 2000 पदों पर वैकेंसी आई है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, कंप्लीट डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए, आपके आने वाले उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम के लिए ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की, क्या पैटर्न रहेगा, सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो क्या रहेगा। उसके बाद हम बात करेंगे इसका सिलेबस क्या रहेगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका होगा फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, यानी कि पीईटी होगा, जिसमें आपका मेजरमेंट होगा और शारीरिक दक्षता होगी। ये हंड्रेड मार्क्स का होगा। इस पर हमने एक सेपरेट वीडियो बना दी है, उसको आप देख लीजिए कि आपका फिजिकल में क्या-क्या होने वाला है, उसके लिए आप उस वीडियो को देख लीजिए। इसके बाद देखिए दूसरा आपका होगा रिटन टेस्ट। इस पर ही हम बात करेंगे सिलेबस के बारे में, रिटर्न में क्या-क्या आएगा। तो रिटर्न आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा और ये ऑफलाइन पेपर होगा, ठीक है। O M R sheet based ये एग्जाम होगा और हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर होने वाला है, हंड्रेड क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन जो है एक नंबर का होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी वन बाई फोर्थ की। इसके बाद देखिए आपका मेडिकल टेस्ट होगा। तो तीन आपके प्रोसेस होंगे, फिजिकल, रिटन, मेडिकल। जो फाइनल मेरिट बनेगी वो इन दोनों यानी कि फिजिकल और रिटन के बेस पर बनेगी, दोनों के मार्क्स ऐड होंगे, दो सौ मार्क्स का टोटल फाइनल मेरिट रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं सिलेबस के बारे में, सिलेबस क्या रहने वाला है। तो देखिए टोटल आपका जो एग्जाम है वो हंड्रेड मार्क्स का है और इसमें सिलेबस बीस नंबर की आपकी आने वाली है हिंदी, जनरल हिंदी जिसको कहते हैं। हिंदी में क्या क्या आएगा उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके बाद देखिए दूसरा जो आपका सबसे बड़ा पोर्शन है वो है उत्तराखंड जीके का। उत्तराखंड जीके आएगी चालीस मार्क्स, चालीस नंबर की। इसमें क्या क्या आएगा, इसमें उत्तराखंड का हिस्ट्री आएगा, पॉलिटी आएगा, उत्तराखंड करंट अफेयर आएगा, उत्तराखंड की ज्योग्राफी आएगी, जिसमें ज्योग्राफी में आपकी नदियां आ जाती है, माउंटेन आ जाते हैं, डैम आ जाते हैं, रिवर आ जाते हैं, ग्लेशियर आ जाते हैं। ये सारे जो हैं उत्तराखंड जीके से संबंधित क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। हिस्ट्री में बात करें तो चंद्र राजवंश, पवार राजवंश और जो आपके गोरखा राजवंश है, ब्रिटिश शासन है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है एग्जाम में बनेंगे, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ये टोटल हो गया साठ मार्क्स का। अब बाकी बचता है आपका चालीस मार्क्स का। चालीस में से देखिए फिक्स तो नहीं है, लेकिन सत्ताईस से तीस के बीच में जो क्वेश्चन आपके रहेंगे वो जीएस के रहेंगे, यानी कि जनरल स्टडी। जनरल साइंस इसमें नहीं आएगी। पिछली बार जो पुलिस का एग्जाम हुआ था वो यूके पीएससी ने कराया था, ठीक है, उसमें कुछ क्वेश्चन जो है साइंस के भी डाल दिए थे, तो साइंस का एक भी क्वेश्चन इसमें देखने को नहीं मिलेगा। साइंस नहीं पढ़नी है आपको, आपको पढ़नी है जीके। जीके देखिए आपका history, polity, geography, economy, world history, ये वाले क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे सत्ताईस से तीस क्वेश्चन। इसके बाद देखिए सात से आठ या आठ से दस का रेशियो रहता है आ, ये जो है रीजनिंग का, तो सात से दस के बीच में जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे रीजनिंग के। और करंट अफेयर जो है यहाँ पर उत्तराखंड करंट अफेयर तो आता ही है, साथ ही साथ जो नेशनल करंट अफेयर है, इंटरनेशनल करंट अफेयर है, वहाँ से भी एक दो या दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद आएगा कंप्यूटर। कंप्यूटर के एक या दो या दो से तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे।
तो ये टोटल आपका सिलेबस रहने वाला है हंड्रेड मार्क्स का। अब इसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं किसमें क्या आएगा। तो ये आपका सिलेबस है। देखिए हिंदी है आपका बीस मार्क्स का है। हिंदी में क्या क्या आने वाला है, हिंदी में देखिए भाषा एवं हिंदी भाषा, भाषा के प्रकार है, और यहाँ पर इस पर भी आपको खासा ध्यान देना है। चार से पाँच क्वेश्चन प्रीवियस जो UKSSSC के एग्जाम हुए हैं उनमें पूछे गए हैं उत्तराखंड की प्रमुख बोलियों से, जो कुमाऊनी, गढ़वाली या जौनसारी जो बोली है, इनसे रिलेटेड जो शब्द होते हैं उनसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए लिपि वर्णमाला, ये जो ग्रामर का पोर्शन है ये पूछा जाता है। वर्तनी आती है, शुद्ध अशुद्ध। इसके बाद देखिए यहाँ पर है वर्ण, अक्षर, उपसर्ग, प्रत्यय, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया, लिंग, वचन, पुरुष, काल, कारक, ये जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। शब्द भंडार में देखिए तत्सम तद्भव शब्द हैं, देशज आगत शब्द हैं, तो इनसे क्वेश्चन बनते हैं। संधि से आपके क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए अलंकार है, मुहावरे हैं, और पत्र लेखन से भी क्वेश्चन आते हैं, जनसंचार से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए हिंदी साहित्य से भी क्वेश्चन बनते हैं, जो एक प्रमुख आपका पद्य और गद्य में जो लेखक दिए गए हैं इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपका पोर्शन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो ये सिलेबस आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सिलेबस आपको UKSSSC का जो नोटिफिकेशन आया है उसमें भी आपको लास्ट में देखने को मिल जाएगा। सिलेबस आपके पास फिजिकली होना चाहिए, आप इसको प्रिंट आउट कर लीजिए और अपने पास रख लीजिए, इसी के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी है। तो हिंदी का मैंने आपको बता दिया बीस मार्क्स का आपका हिंदी आएगा। इसके बाद देखिए चालीस अंक का जो है आपका जीके है, यानी कि जीएस है, ठीक है। जनरल स्टडीज़ की बात करें तो इसमें रीजनिंग आने वाला है। रीजनिंग मैंने आपको बताया सात से आठ क्वेश्चन या आठ से दस क्वेश्चन इसमें देखने को मिलते हैं, कोई फिक्स नहीं है, सात से दस के बीच में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट आपका कंप्यूटर रहेगा, एक से दो क्वेश्चन या दो से तीन क्वेश्चन जो है कंप्यूटर के भी रहते हैं, ठीक है। ये कंप्यूटर का सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद आपका जो इतिहास है, इतिहास से भी क्वेश्चन आते हैं, इसमें भी कोई फिक्स नहीं है कि इतिहास से कितना आएगा, तो आपको पढ़ना है, जो सिलेबस में दिया है वो आपको पढ़ना है यहाँ पर। ये इतिहास है पूरा, ठीक है। आपका एंशियंट हिस्ट्री हो गया, मॉडर्न हो गया और मिडेवल हो गया, तीनों से क्वेश्चन बनते हैं। इसके बाद देखिए ज्योग्राफी से क्वेश्चन बनते हैं, इंडियन ज्योग्राफी भी आती है और वर्ल्ड ज्योग्राफी भी आती है। और एक और यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, जो विश्व इतिहास है इससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन जो है विश्व इतिहास से भी आता है, यहाँ पर आपके सिलेबस में है तो इसको आपको पढ़ना है। इसके बाद नीचे जो है आपका पॉलिटी इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी से क्वेश्चन बनते हैं, पाँच से छः क्वेश्चन पॉलिटी से आते ही है, तो ये भी आपको अच्छे से पढ़ना है। इकोनॉमी से देखिए एक दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, इकोनॉमी भी आपको पढ़ना है। नेक्स्ट आपका जो है जो राज्य और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर है, तीन से चार क्वेश्चन आपको टोटल अगर मिलाएं राज्य का और नेशनल का तो तीन से चार क्वेश्चन आपको करंट अफेयर के देखने को मिलेंगे, इसको भी आपको अच्छे से पढ़ना है।
इसका जो नेक्स्ट है सबसे बड़ा पोर्शन है उत्तराखंड जीके का है, 40 मार्क्स का आपका उत्तराखंड जीके आने वाला है, ठीक है। उत्तराखंड का जो ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी में क्या आता है देखिए, पर्वत, चोटियाँ, हिमनद, नदियाँ, झीलें, प्राकृतिक संसाधन, वन संसाधन, मृदा संसाधन, जनसंख्या, इनसे क्वेश्चन बनते हैं। उत्तराखंड का इतिहास इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपका ब्रिटिश काल आ जाता है, चंद राजवंश, पवार राजवंश, कुणिंद, ये सब जो है इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री से देखिए उत्तराखंड राज्य आंदोलन जो हुआ था उससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। और इसके बाद देखिए उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था से भी क्वेश्चन बनते हैं। उत्तराखंड का जो कल्चर है, आर्ट एंड कल्चर से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो ये आपको अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। और अगर आप नए हैं, जो पुराने कैंडिडेट हैं उनको तो सब पता रहता है कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। जो नए कैंडिडेट हैं उनको थोड़ा जो है अभी कन्फ्यूजन रहता है कि किस बुक से पढ़ें, क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें। तो इससे रिलेटेड हम वीडियो बनाएंगे कि कौन सी बुक आपको जो है चूज़ करनी है एग्जामिनेशन के लिए, कौन सी बुक आपके लिए बेस्ट रहेगी, उस पर जो है आपको आने वाले समय में वीडियो मिलेगा। और जो है उत्तराखंड का पोर्शन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 40 मार्क्स का आपका उत्तराखंड कवर होने वाला है। UKSSSC के एग्जाम में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है उत्तराखंड का पोर्शन। तो ये टोटल आपका सिलेबस है। UKSSSC का जनरल सिलेबस ट्वेल्थ पास जो वैकेंसी है उसके लिए यही सिलेबस रहता है। तो ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.